हेलो एबरीवन, वेलकम तो माई चैनल सुनालीस कॉर्नर आज मैं आपको दो स्क्रब का रिव्यू देना चाहती हूँ पहला तो है पतनजली का बॉड़ी उप्टन और दुसरा है एम कैफिन का बॉड़ी स्क्रब जैसा कि आप जानते हैं पतनजली को किसी भी इंट्रोड़क्शन की जरूरत नहीं है और एम कैफिन भी आज कुछ सालों से बहुत ज़्यादा फेमस हो चुका है अपने कॉफी के स्मेल की वज़े से इसके सारे प्रोड़क कोफी के ही स्मेल में आपको मिलेंगे पाकेजिंग की बात करें तो यह एसे औरामल से प्लास्टिक के पैकेट में आपको मिल जाएगा और वही अगर एम कैफिन गाफिन ऐसे घ्लास बॉटल मिलेगा तो इसके साथ में आपको एक टशेम भूट्यो को ब्रोड़क के मिलेंगा दोनों में से डेफिनेटरी आपको कॉफी वाला ज्यादा पसंद आएगा इसका पैकेजिंग ज्यादा पसंद आने वाला है क्योंकि यह ग्लास के बॉटल में है काफी क्लासी सा दिखता है इसके साथ में आपको बोडेन का एक स्पून भी मिल जाता है और वही यह नॉर्मल स अगर आपको कॉफी जादा पसंद है तो यह डेफिनेटली आपको पसंद आने वाला है क्योंकि यह पूरा इसका टेक्शर आप देख सकते हैं जो बिलकुल कॉफी के तरह ही है सेम लगेगा कॉफी ही है बट थोड़ा सा हार्श है इसके अंदर बहुत दानेदार एकदम हा काफी वाला है दोनों ही स्क्रब को आप वीकली टू टाइमस यूज कर सकते हैं ऐसे तो दोनों को स्रिफ पानी में मिलाकर लगाने बोला है पर इसमें आप दूद या दही दोनों में से कोई भी जो आपके स्किन में जाता है आप यूज कर सकते हैं अगर आपको नैचरल च यह सब नैचरल चीजों से यह बना हुआ है और अगर इसकी बात करें तो यह तो लगेगा कि पूरा कॉफी यह आप लगा रहे हैं पूरी कॉफी के तरह है बेट अंदर में बहुत ज्यादा दानेदार हाड शे थोड़ा सा इसलिए आप इसको बिल्कुल फेस पे कभी डंप करके उसके बात में आप इसको यूज कर सकते हैं अगर सब्सेमर है तो आप दही मिला सकते हैं विंटर है तो अपसमें दूद मिला सकते हैं उसके बाद आप लगा सकते हैं और दोनों का ही amazing result है अगर पार करें तो इसका smell काफी अच्छा है बहुत ज़्यादा में तो दोनों का result एक दम सेम आपको मिलेगा दोनों में ही आपको लगेगा पुरा पॉलिश हो गया है हाथ इसको लगा के circular motion में बस आपको दो मिनिट तीन मिनिट मसाज करना है उसके बाद पानी से रिंस कर देना है और उसके बाद definitely कोई भी आपको मॉस्यराइजर लगाना है यह आपको ऐसे पाउडर फॉर्म में आएगा देख सकते हैं और यह भी वैसे ही दाना दाना जैसे टाइप का है जैसे कि आप जानते हैं कि यह ग्लास बोटल में आता है अगर आपकी घर में छोटे बच्चे हैं तो थोड़ा सा समल के ही आपको इस करना पड़ेगा अगर बात करें कि दोनों में से ज्यादा बेटर कौन सा है अगर आपको देखिए अगर आपका प्राइज रेंज अगर आपका हाई है आपको बहुत अच्छे एक कंपनी का प्रोड़क लेना है तो आप डेफिनेटली एं कैफेन का ले सकते हैं वह भी बह बहुत इसके ही बराबर यह आपको रिजल्ट देगा यह मैं शयर हूँ इसलिए अगर मुझे पसर मेरी बात करें तो यह दोनों में से मैं नेक्स टाइम कौन सा लूँगी तो यह मैं डफिनेटली मैं पतंजली वाला लूँगी यह नहीं अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं छोटे बच्चे इन दे सेंस थोड़े से बड़े जैसे कि 6-7-8 साल के 10 साल के 12 साल के वैसे बच्चों को भी आप यह लगा सकते हैं वीकली वान टाइम लगा ही सकते हैं क्योंकि बच्चों भी अपने उपर बिलकुल ध्यान नहीं दे पाते हैं इसलिए weekly one time वो भी यूज़ कर सकते हैं इसको बट ये तो chemical वाला होगा इसी वज़े से बच्चों को recommend नहीं करना ही ठीक है बट ये वाले बच्चा बिलकुल यूज़ कर सकता है जैसे 8-10 साल के बच्चे या फिटी नेजर बच्चे ऐसे ही रिव्यूज आगे और देखते रहने के लिए मेरे चैनल को like and subscribe जरूर करिएगा आप मुझे comment भी कर सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको ज़्यादा कौन सा पसंद आया थैंक यू फॉर वाचिंग